जैसा की दिखरा गूगल एड्सन में एड्रेस भेरिविकेशन कम्पिलेट हो चुका है अब यूटूब चैनल में ब्यांग एकाउंट को एड्ड करने का सबसे आसान तरीका बताने माला हूँ गाइस भीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्याब करके रखीगा तो चलो शुरू करते हैं, सबसे पहले गूगल एड्सन को करम merch से आपेन कर लेता हूँ करम राजर को आपेन करने का बद गूगल.com एड्सन को टाइप कर देता हूँ उसके बाद Get Start option दिखेरा है, उसमें किली कर दना है, Get Start में किली करने पर इस्टरगन टेस्पेस दिखाए दिखाए देगा, मोबाइल में जो भी Email ID एट रहेगा दिख जाएगा जैसा कि मेरा दिख रहा है, Google Adson Account जो भी Email ID के साथ एट है उसमें किली कर दना है, email id में क्लिक कने पर google ads and account ओपन हो जाएगा जाएगी यजा की मेरा दिख रहा है right site में थोड़ा उपर 3 line setting दिख रहा है इसमे क्लिक देना है 3 line setting में क्लिक कने पर इस्त्रगन test वेज दिखाए देगा उसके बाद payments option दिख रहा है इसमे क्लिक देना है YouTube India option दिखे रहा उसमें किलिका देना है YouTube India option में किलिक करने पर रिष्टरगन टेस्प से दिखाए देगा Bank account को add करने लिए Scroll करके थोड़ा उपर कर लेता हूँ थोड़ा नीचे add payments method option दिखे रहा उसमें किलिका देना है जैसा कि मैं add payment method में में किलिका देता हूँ add payments method में किलिक करने पर रिष्टरगन टेस्प से दिखाए देगा सबसे पहला बाला option Beneficacy ID दूसरा बाला option में जिसी बंदा का bank account को add करना उसका नाम को डाल देना है जैसा कि मेरा अपना name को डाल देता हूँ तीसरा बाला option में bank का name को डाल देना है जैसा कि मेरा पंजार पंसर bank को डाल देता हूँ चाहुथा वाला option बैंक का FC को डाल देना है जैसा कि मेरा अपना bank का FC को डाल देता हूँ उसके बाद 5 नमबर में branch का ship code को डालना होगा YouTube Payments पानी के लिए ship code को डालना ज़री है branch का ship code Google एक रंबरोजे से जानकरी कर पाओगे अगर आपको जान है अपना branch का ship code क्या है उसके लिए वीडियो की decision में दुसरा वीडियो मी जाएगा जैसा कि मैंने Google से डाउनलोड किया था अपना branch का पूरा details इस बला details में अपना ship code दिख रहा है जैसा कि अपना branch का ship code को डालेता हूँ उसके बाद 6 नंबर में अपना account number को डालेता हूँ 7 नंबर में same account number को डालेता हूँ जो भी accounts का details को डाले हो सही से check कर लेना है थोड़ा निचे time condition को on करके save button option दीखे रहा समे क्लिक कर देना है जैसा कि मैं save option में क्लिक देता हूँ save option में क्लिक कनने पर bank account add हो जाएगा जैसा कि मेरा दिखरा bank account add हो चुका है bank account add होने का बाद इस तरका अंटरस्पेस दिखाई देगा अगर आपको बाद में YouTube चैनल में bank account को change करना है थोड़ा नीचे manage payments method option में क्लिक करने पर इस तरका अंटरस्पेस दिखाई देगा थोड़ा नीचे remove option में क्लिक करके bank account को change कर पाओगे नहीं तो add payment method option में क्लिक करके bank account को add कर पाओगे तो guys YouTube का payments पाने के लिए bank account को add कैसे करते हैं सबसे आसान तरीका जान चुके होंगे guys इस बला वीडियो में कुछ जानकारी मिला तो एक लाइक जरू किजिगा